छह से आठ घंटों के लिए इसे पानी में भिगो दीजिए। एक सफ़ेद कपड़ा लीजिए, इसे उसमें रख दीजिए तो आप इसे कच्ची खा सकते हैं।
इसमें आपका जीवन चलाने के लिए सब कुछ है। यह अपने आप में एक संपूर्ण भोजन है।
कुलथी एक तरह की दाल है। ये इस धरती की सबसे ज़्यादा प्रोटीन वाली दाल है। ये बहुत शक्तिशाली है। इसे अंकुरित करना अच्छा है। अगर इसे अंकुरित किया जाए तो आप इसे आसानी से पचा सकते हैं। इसे एक कटोरी में रखिए अपने कमरे में। एक सफ़ेद कपड़ा लीजिए, इसे उसमें रख दीजिए। लगभग छः से आठ घंटों के लिए इसे पानी में भिगो दीजिए। उसके बाद इसे एक कपड़े में बांधकर रख दीजिए। लगभग तीन दिनों में ये अंकुरित हो जाएगी। अंकुरित होने पर आप इसे कच्ची खा सकते हैं। अगर ये बीज से लगभग आधी इंच बाहर आ गई है तो आप इसे कच्ची खा सकते हैं। इसे बहुत ज़्यादा चबाना पड़ता है, चबाकर खा जाइए। ये बहुत अच्छी है। अब ये शरीर में गर्मी बढ़ाएगी। मान लीजिए आप कोल्लू पीते हैं या खाते हैं और आपको बहुत ज़्यादा गर्मी महसूस होती है तो आपको मूंग खाकर इसे संतुलित करना चाहिए। अंकुरित मूंग सिस्टम को ठंडा करते हैं। अगर आप किसी जंगली जानवर को देखें तो वे बस बेतरतीब चबाते हैं। चौंप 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 वे खाते हैं, पर वे अंधाधुंध भोजन नहीं करते। वे उसे नहीं छूते जो उन्हें नहीं चाहिए। तो आपको भी ये थोड़ा बहुत विकसित करने की ज़रूरत है, क्योंकि ये शरीर की बुद्धिमानी है। तो कुलथी खाने से शरीर में गर्मी पैदा होगी। आपको कैसे पता चलेगा कि गर्मी बहुत ज़्यादा है? आप पाएँगे कि आपकी आँखों के गोलक गर्म हैं, या आप पेशाब करना चाहेंगे। पेशाब भरा हुआ है पर वो बाहर नहीं आएगा। आपको तकलीफ़ होगी, इसका मतलब है गर्मी बहुत ज़्यादा है। अगर ऐसी कोई चीज़ होती है तो आप थोड़ा पेट का जूस पीजिए या थोड़ी मूंग खाइए या थोड़ा अरंडी का तेल ले लीजिए और नाभि पे, अनहद पे, विशुद्धि पे, इस जगह और कानों के पीछे ये दो स्थान अगर आप लगाते हैं तो तुरंत पाँच मिनट के अंदर सिस्टम ठंडा हो जाएगा। बाथरूम में जाइए, सब कुछ बिना प्रयास के हो जाएगा। तो शरीर को मैनेज करना ज़रूरी है। अभी भी आप मैनेज किए जा रहे हैं, पर अगर आप सचेतन रूप से ऐसा करते हैं तो ये बेहतर काम करेगा। ये इतना सरल है। अगर आप अपने सिस्टम को एक ऊँचे आयाम में इस्तेमाल करना चाहते हैं तो आपको ध्यान देना होगा। किसी तरह जियो और मर जाओ तो फिर कोई फ़र्क नहीं पड़ता, जो चाहे खाइए। क्या फ़र्क पड़ता है? अगर आप कचरा भी खाते हैं तब भी आप जिएँगे, पर ध्यान से खाना और देखना कि शरीर को क्या चाहिए, ये शरीर को कई तरीकों से सक्षम बना देगा। चेतना से मैनेज करना है, सेहत के लिए पागल होना नहीं है। ऐसा नहीं होना कि आप में खाने को लेकर तनाव पैदा हो जाए कि मैं क्या करूँ, कैसे करूँ, ये अपने आप में गलत है। सिर्फ़ सचेतन होना, क्या कितना खाना है, आज शरीर की ज़रूरत क्या है, बस ये ध्यान रखिए।
सभी चीज़ों में एक मूंगफली। मैं मूंगफली के बारे में विशेष रूप से उत्साहित हूँ क्योंकि मेरे जीवन में एक दौर था जब मैंने सिर्फ़ मूंगफली और केले पर जीवन बिताया, बस इतना ही। क्योंकि इसमें वो सब कुछ है जो आपको चाहिए। बस भिगोई हुई मूंगफली।
बस इतनी मूंगफली रात भर भिगोकर और एक केला, मेरा पूरा दिन निकल जाता था और पूरी तरह से सक्रिय, ज्यादातर लोगों की कल्पना से भी ज्यादा सक्रिय। इसमें आपका जीवन चलाने के लिए सब कुछ है। यह अपने आप में एक संपूर्ण भोजन है। अगर आप इसे छह से आठ घंटे तक भिगोते हैं तो पित्त निकल जाता है। आप पित्त जानते हैं, एलोपैथिक डॉक्टर इस पर ध्यान नहीं देते, लेकिन आयुर्वेद इसी पर आधारित है, उष्ण, शीत और पित्त। इससे पित्त निकल जाता है और इस भीगी हुई मूंगफली को अच्छी तरह चबाकर खाना। बस ये पक्का करें कि यह जेनेटिक इंजीनियरिंग की हुई बकवास नहीं है। एक चीज ये है कि शायद इसमें जेनेटिक बदलाव किए गए हों। अब वो ये नहीं लिखते कि किसमें बदलाव किया गया है और किसमें नहीं। एक और चीज ये है कि आप इस हद तक फर्टिलाइजर और कीटनाशक डाल रहे हैं कि मूंगफली अब मूंगफली नहीं रही। बस ये पक्का करें कि वो ऑर्गेनिक मूंगफली हो।